दोस्तों मैं हूँ डॉक्टर मुश्राफ हुसैन और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके डॉक्टर ने आपको सर्जरी एडवाइस कर दी है तो उसकी प्लैनिंग कैसे करे तो सबसे पहले आपने जब डॉक्टर इस कंसल्ट किया उसने का जी आपको सर्जरी करानी है और फिर आपको डेट भी दे देता है पर आप करें क्या क्या करें क्योंकि उससे बहुत सारी चीज़े प्रिस्क्रिप्शन पर डॉक्टर की तरफ से लिखके आ जाती है कि आपको ये करना है वो करना वो करना इस समय पर आना है ये टेस्स कराना वो टेस्स कराना है इसमें कुछ कंफ्यूजन भी होता है मरीज को भी लिखता है क्या करें तो मैं स्टेप बाइ स्टेप आपको समझाने की कोशिश करूँगा क्या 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 करना चाहिए तो शुर जिरीगी डेट्स, उटी की अविलिबिलिटी के हिसाब से कब मिलेंगी और उसके साथ-साथ वो आपको कुछ चाचे लिखेगा जिनको pre-anesthesia check-up कहा जाता है pre-anesthesia check-up में 3 component होते हैं पहला component होता है आपके कुछ blood investigation करना जो routine investigations होते हैं जिसमें आपके hemoglobin की जाच होती है, कोई सेडिन में infection तो नहीं है, उसकी जाच होती है उसके अलावा आपको कोई viral infection तो नहीं है, जिससे आपके doctor को भी खतरा हो सकता है, किसी और मरीज को खतरा हो सकता है या जो equipment आपको use करना है, उनको किस तरीके से इस्तिमाल करना है, तो viral markers की एक जाच होती है कुछ आपके functions को भी देखा जाता है, kidney function कैसा, liver function कैसा है तो यह कुछ routine blood investigations होता है, जो doctor करा के देखता है दूसरा component होता है, medical clearance का, तो उसमें कई बार अगर आपको कोई pre-existing disease है मालो आप कोई heart के लिए, hypertension के लिए, diabetes के लिए, या किसी और तरह की कोई दवाई काते है आपको अस्तमा है या कोई और बिमारी है तो उस condition में जो आपका surgeon है, वो prefer करता है कि आप उस doctor का, जिसका इलाज आपका चल रहा है, जिस बिमारी का भी उसका clearance आप लेकिया है, कि क्या इस बिमारी के साथ साथ, इस surgery को perform किया जा सकता है और अगर हाँ, तो क्या-क्या precautions लेनी है तो दूसरा component ये होता है, और तीसरा component होता है, बेहुशी के doctor का क्यूंकि उसमें फिर बेहुशी का doctor अपने हिसाब से देखता है, कि आपकी उमर के हिसाब से, आपके type of surgery के हिसाब से कौन-कौन सी जांचे और करानी है, जिसमें कई बार वो आपका ECG, X-ray, इविन कुछ cases में अल्टरा साथ, या कुछ और जांचे भी कराता है, और वो खुछ से examine करता है या PFT कराके देख लेता है, आपकी lungs का status जानने के लिए, और फिर वो clearance देता है, कि हाँ, इस मरीज को बेहुशी की दवाई दी जा सकती है, और इसी के हिसाब से decide किया जाता है, कि किस type का आपको anesthesia या बेहुशी की दवाई चलेगी, तो ये तीन component होगे, इन तीन component का आपक कि surgery की date से पहले complete हो जाना जरूरी है, तो ये तो हमने बात कर ली कुछ जो जाचे करनी है, जो सीधे doctor से related बात है, आपके लिए क्या चीज़े जानना जरूरी होता है, आपको surgery के दिन जब आप hospital जाते हैं, तो इत्तो खाली पेट जाना होता है, अकसर surgeries में या जिन surgeries में भी बेहोशी की दवा दी जाती है, या एविन आपको spinal anesthesia भी दिया जाता है, या आपको sedation दिया जाता है, ये सला दी जाती है कि आप कम से कम 10-12 घंटे की fasting में आए, पेट अपका खाली हो जाए, क्योंकि कई बार बेहोशी की दवा से उल्टी आने का डर होता है, और सोचिए मरीज को कहते हैं कि उसने aspirate कर लिया और मरीज कई बार collapse भी हो सकता है, उसकी जान भी जा सकती है, इसलिए ये ये कहा जाता है कि आपको खाली पेट ही आना है, बिल्कुल खाली पेट, निलोरली रखता जाता है आपको, आप घर से अच्छे से नहाद होके जाएं, साबन श जाना allowed नहीं होता है, सुबह बिल्कुल निश्विन्थ होके जाएं, कोई ऐसा ज़्यादा pressure अपने दिमाग पे ना लें, क्योंकि कई बार होता है कि आप tension में आपका blood pressure बढ़ जाता है, जो temporary होता है, इससे आपकी surgery delay होती है, तो ये चीज़े भी आपको ध्यान रखनी की जरूत होती है, अस्पदाल में जाके आपके कपड़े चेंज कर दिया आता है, और आपके जो पुराने कपड़े हैं, उनको उतार लिया जाता है, तो एक ऐसा bag या baggage भी साथ लेके जाएं, जिसमें आप अपने कपड़ों को डाल के रख सके हैं, और आपके attendant को end over किया जा स प्रीज को OT के pre-operative area में shift किया जाता है, वहाँ पर इन सारी चीजों को एक बार से फिर से देखा जाता है, जो P.S.E. के दोरान जाचे वगरा होई थी, आपकी जो भी reports आई थी, और उसके बाद नर्स और डॉक्टर्स decide करते हैं कि इस particular time पे आपको OT के अंदर लेना है, तो सर्जर अपना काम कर रहा होता है, इस तरीके से OT कंप्लीट हो जाती है, यानि के सर्जरी कंप्लीट हो जाती है, सर्जरी कंप्लीट होने के बाद भी आपको recovery area में थोड़ी देर रोका जाता है, ये देखने के लिए कोई दिक्कत ना हो ward में भीजने से पहले, इसलिए कुल मिला के आपको लगता है, बहुत लंबा समय होता है, हलाकि आपको doctors और team साथ साथ update देती रहती है, तो उसमें घवरानी की ज़रूरत नहीं होती है, आपको धहरिये से काम लेना चाहिए, तो मुझे उमीद आपने इस वीडियो से ज़रूर कुछ नया सीखा होगा, अगर आ इस तरह के health informative videos आपको मिलते रहें, thank you, धन्यवाद